हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Samjhoinshorts में। आज फिर से हम लोग जे एंड के के current अफेयर में से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं, Pakal Dul hydro power plant. ठीक है, लोअर कालनाई पावर प्लांट भी जिसको आप लोग जानते हैं, जो कि डेवलप हो रहा है। हम लोग उसका बना रहे हैं कहाँ पे, मरुसुदर रिवर जो ट्रिब्यूटरी है चनाब की। ऑलराइट, जे एंड के में किस डिस्ट्रिक्ट में ये बन रहा है, ठीक है, क्वेश्चन रेज होता है। आखिर ये hydro power plant last four year से, एक नहीं दो नहीं चार साल से तैयार हो रहा है और आज तक हुआ क्यों नहीं? हर साल इसकी कंस्ट्रक्शन बंद क्यों हो जाती है? ठीक है, Pakistan का इसमें क्या रोल है, ठीक है, Indus Water Treaty का इसमें क्या रोल है, ठीक है, तो ये सब थोड़ा विस्तार में डिटेल में पढ़ेंगे। वीडियो के अंत तक आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये Pakal Dul पावर प्लांट है क्या और कौन सी डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है, कौन से कमिश्नर इसमें इन्वॉल्व हैं, कौन सी मीटिंग्स होती हैं, ये सब मैं आपको विस्तार में बताता हूँ। ठीक है, स्टार्ट करते हैं ये news में क्यों था। First of all, Indus water treaty. ठीक है, अगर आप लोगों को Indus Water Treaty के बारे में नहीं पता है तो मैं आपको इंडस रिवर सिस्टम की वीडियो जो मैंने डिस्कस कर रखी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वो देख लीजिए, उसमें मैंने Indus Water Treaty के बारे में बता रखा है। ऑलराइट, Indus Water Treaty, ठीक, Indus Water Treaty के साथ साथ हमने एक इंडस वाटर कमीशन बना रखा था। ठीक, उस कमीशन में क्या, Pakistan इंडिया दोनों के कमिश्नर होते हैं जो कि एनुअली हर साल, ठीक है, मीटिंग होती है उनकी, मीट करते हैं एनुअली, हर साल मिलते हैं, एक साल Pakistan एक साल इंडिया। ठीक, 2018 वाली मीटिंग हुई थी Pakistan में, 2019 में नहीं मिले थे कॉज ऑफ आर्टिकल 370। ठीक, 2020 कोविड, ठीक है, then अब जाके इनकी मीटिंग हुई थी कब, twenty second of March twenty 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 one. Alright, ठीक, 22 मार्च यानी कि मंडे, ठीक, लास्ट मंडे को इनकी मीटिंग हुई थी, जिस मीटिंग में Pakistan ने क्या कुछ ऑब्जेक्शंस रेज करी, फिर then हमारे इंडियंस ने उसको अलग से डिज़ाइन करके बताया कि आप लोगों की ये जो ऑब्जेक्शंस हैं ये गलत हैं बिल्कुल। ठीक, हमारे जो ये जो आप लद्दाख वाले प्रोजेक्ट्स हों या फिर जो पहले लद्दाख में लेह में काफ़ी सारे प्रोजेक्ट बना रखे हैं, 10 मेगावाट के, 12, 25, ऐसे काफ़ी सारे प्रोजेक्ट बना रखे हैं इंडिया ने, तो उन पे भी आप लोगों ने जो सैंक्शन लगाए हैं वो गलत हैं। ठीक है, बिल्कुल ऑथेंटिक ऑथेंटिक है। Indus Water Treaty में क्या चीज़ थी कि इंडिया सिर्फ इंडस वाटर ट्रीटी के अकॉर्डिंग सिर्फ ट्वेंटी परसेंट वाटर ही यूज़ कर सकता है इंडस रिवर सिस्टम का, ठीक, जबकि इंडिया पाँच से सात परसेंट ही यूज़ करता है। अगर इंडिया बीस परसेंट यूज़ कर ले, ठीक है, तो पाकिस्तान के पास पानी बहुत कम जाएगा, इसलिए हम लोग यूज़ नहीं कर रहे। फिर भी पाकिस्तान इसका नाजायज़ फ़ायदा उठा के बार बार उंगली करता है, ठीक है। तो इसी के बारे में मैं आपको कुछ विस्तार में बताता हूँ। मीटिंग है क्या, मीटिंग में मिला कौन कौन, मीटिंग में क्या क्या बात हुई, ठीक है। मीटिंग हुई कब, मैंने आपको बताया था ट्वेंटी सेकेंड मार्च को, ठीक। एनुअल मीटिंग होती है, परमानेंट इंडस कमीशन मीटिंग बोलते हैं इसको, ऑलराइट। ये दो दिन की मीटिंग थी, बाईस एंड तेईस मार्च, ठीक है। कब स्टार्ट हुई थी? ट्यूसडे। ट्यूसडे कब था, यानी कि ट्वेंटी थ्री मार्च, बाईस बाईस को आगे थे, तेईस को ये स्टार्ट हुई थी। दो साल का गैप था, मैंने आपको बताया। दो हज़ार अठारह में कहाँ हुई थी? लाहौर में। उन्नीस में ये नहीं हुई थी क्योंकि abrogation of article three seventy, then in twenty twenty cause of Covid, alright, इसकी वजह से नहीं हुई थी। अब इंडिया की कौन कौन सी डेलीगेशन थी जिनको जिन्होंने ये मीटिंग कंडक्ट या पार्टिसिपेट करा था इस मीटिंग में? पी के सक्सेना जी थे जो इंडिया के इंडस कमिश्नर हैं, और इनकी टीम कौन कौन सी? सेंट्रल वाटर कमिश्नर कमीशन के आदमी, central electricity authority and national hydro electric power corporation की टीम थी इनकी, ऑलराइट। देन पाकिस्तान की डेलीगेशन में कौन कौन था? इंडस कमिश्नर सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह, ठीक, ऑलराइट। ये अराइव कब हुए थे? मंडे, मतलब ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च शाम को, ठीक है। ये तो आप लोगों ने जान लिया मीटिंग में क्या था। पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन रेज करी थी कि ये नहीं बनाओ आप लोग, क्योंकि इंडस वाटर ट्रीटी का ये हनन हो रहा है, जो कि हो नहीं रहा था। फिर जब बाद में फाइनलाइज हुआ तो ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ। आखिर ये प्रोजेक्ट बन कहाँ रहा है, ठीक है। सब लोगों को पता ही होगा सलाल प्रोजेक्ट के बारे में, ये भी चनाब रिवर पे है, राइट। देन हमारे पास नेक्स्ट जो लोकेशन आ जाती है वो कौन सी आ जाती है अपने पास? अपना पाकुलडल हाइड्रो प्रोजेक्ट, वो है यहाँ पे। ये कहाँ से क्या कनेक्ट करती है इसको? मारुसुदर रिवर, जो कि ट्रिब्यूटरी है चनाब की। चनाब फिर जाके झेलम को कनेक्ट करती है, झेलम जाके इंडस में कनेक्ट करती है। ये सारी जाके जब पाकिस्तान में मिलती हैं तो इनको मिठानकोट में मिलती हैं, इनको हम बोलते हैं पंचनाड़, ऑलराइट, यहाँ तक समझ आ गया, लोकेशन आपको समझ आ गई, ठीक। देन जब इन्होंने अपना जस्टिफाई स्टैंड रखा डिज़ाइन पे, किसने, इंडिया ने Pakistan को बताया कि हमारा क्या है। देन इन्होंने बताया जो पाकल डुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो हमारा द हज़ार मेगावाट का होगा, जो कि प्रपोज्ड है कहाँ पे, मरुसुदर रिवर पे। ट्रिब्यूटरी है किसकी, रिवर की। लोकेशन इंपॉर्टेंट है किश्तवाड़, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़, कहाँ, Jammu and Kashmir, ठीक है। The lower Kalnai project is proposed in Kishtwar and Doda district. Kishtwar and Doda दोनों डिस्ट्रिक्ट्स में कनेक्ट करेगा कौन सा, कालनाई प्रोजेक्ट, ठीक है। होप सो आपको ये जो पाकल डुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में क्लियर हुआ होगा। देन लोअर कालनाई के बारे में भी थोड़ा बहुत क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब इंडिया ने आज तक कौन कौन से प्रोजेक्ट क्लियर कर रखे हैं जिनमें Pakistan ने ऑब्जेक्शंस करी हुई थी। एक तो था दुर्बक शियक 19 मेगावाट का, शांकू 18.5 मेगावाट का, नीमू चिलिंग 24 मेगावाट, रोंगडू 12 मेगावाट, रतननाग 10.5 मेगावाट, ये सभी कहाँ हैं, ले। देन मैंगडम सांगरा, कारगिल, तमाशा, ये कहाँ है, कारगिल। ले एंड कारगिल दोनों कहाँ पे, लद्दाख में पड़ते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका क्लियर हो गया। एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज करवा देता हूँ। पाकल डुल हाइड्रो प्रोजेक्ट के बारे में हमने पढ़ा है, रिसेंटली news में क्यों था, मंडे को ही Pakistan और इंडिया की जो इंडस परमानेंट इंडस मीटिंग होती है वो हुई है, दो साल बाद हुई है। ऑलराइट, 2018 में हुई थी लास्ट, कहाँ पे, लाहौर में। 19 वाली नहीं हुई थी 370 की वजह से, ठीक। 20 वाली नहीं हुई थी किसकी वजह से, कोविड की वजह से। 21 वाली अब हुई है इंडिया में, ठीक। पाकल डुल हाइड्रो प्रोजेक्ट कितने मेगावाट का है, हज़ार मेगावाट। प्रपोज कहाँ पे है, मरुसुदर रिवर पे, जो कि ट्रिब्यूटरी है चनाब रिवर की। किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में ये प्रोजेक्ट बनेगा। ऑलराइट, तो आज के लिए इतना ही। होप सो आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा आपको। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो डू लाइक, अगर नहीं पसंद आई हो तो प्लीज़ डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो पसंद क्यों नहीं आई। टिल देन सब्सक्राइब करिएगा अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं। God bless you, keep learning, keep sharing.